आप सब लोगों को मेरा नमस्कार पीछले कुछ हफ्तों से हम लोक देख रहा है कि दिल्ली के अंदर नगर निगम की तरफ से भारतिय जन्ता पााटि श्यासित नगर निगम की तरफ से दिल्ली में कई जगे बुल्डोजर चलाए जा रहे हैं और कहा जा कि अगले कई महीनों तक बुल्डोजर चलाए जाएंगे उन्हें वो कह रहे हैं कि हम दिल्ली से सारा अतिक्रमन हटाने जा रहे हैं जितना भी एंक्रोच्मेंट है इलीगल कंस्ट्रक्शन्स हैं वो सारी हटाई जाएंगी हम खुद भी अतिक्रमन के खिलाफ हैं हम नहीं चा जाते कि इलीगल बिल्डिंग्स बननी चाहिए है दो चीजें इसमें इंपोर्टन्ट हैं एक यह कि पिछले 75 साल में दिल्ली जिस तरह से बना है दिल्ली प्लैंड तरीके से नहीं बना दिल्ली जिस तरह से दिल्ली का विस्तार हुआ दिल्ली जिस तरह से बनी 80% से ज्यादा दिल्ली illegal या encroached कही जा सकती है 80% से ज्यादा दिल्ली जो है वो अतिकरमन के दाइरे में आएगी तो प्रशन उठता है कि क्या 80% दिल्ली को तोड़ा जाएगा दूसरी बात ये उठती है कि जिस तरीके से अतिकरमन को हटाया जा रहा है ना कोई कागज हैं ना किसी को मौका दिया जा रहा है बुल्डोजर बस लेके किसी भी कॉलोनी में पहुंच जाते हैं और किसी का भी घर तोड़ने लग जाते हैं किसी की भी दुकान तोड़ने लग जाते हैं वो आदमी कागज लेके खड़ा है सडक के उपर चिला रहा है, दया की भीक मांग रहा है, कि मेरे कागज तो देख लो मेरे पास हैं कागज, मेरे पास हैं मेरा जो यह है, यह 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 इलीगल नहीं है, यह इनक्रोश नहीं है, मैं कई कई चालिस-चालिस साल से यहां पर रह र रखी है कि इनकी प्लानिंग है कि दिल्ली की सारी कच्छी को लोनियों को तोड़ा जाएगा कि दिल्ली की कच्छी को लोनियों में लगबक पचास लाख लोग रहते हैं इनकी प्लानिंग है कि दिल्ली की सारी जुग्यों को तोड़ा जाएगा, दिल्ली की जुग्यों में लगबक 10 लाख लोग रहते हैं, इसके अलावा 3 लाख प्रॉपर्टीज की ऐसी इन लोगों ने लिस्ट बना रखी है, जहां पे इनका कहना है किसी ने नक्षे के इतर, ज तोड़ा जाएगा, 63 लाख लोगों पर बुल्डोजर चलेंगे, मैं समझता हूं यह आजाद भारत का सबसे बड़ा विध्वन्स होगा, सबसे बड़ा विध्वन्स होगा, यह तो सही नहीं है, चुनाव के पहले भारती जनता पार्टी ने कहा था, कि कच्ची कॉलोनियो के लोगों को मालिकाना हक दिलाया जाएगा, चुनाव के पहले इन्होंने कहा था, जहां जुग्गी वही मकान बना के दिये जाएंगे, और अब चुनाव के बाद यह इनको सब को तोड़ने के लिए आ गए, यह तो सही नहीं है, मैं समझता हूं जिस तरह से दिल्ली का हम मैं फिर से दोहराना चाहता हूं कि हम भी अतिकर्मन के खिलाफ हैं, हम नहीं चाहते कि अतिकर्मन होना चाहिए, हम नहीं चाहते हमारी दिल्ली खुबसूरत होनी चाहिए, हमारी दिल्ली अच्छी होनी चाहिए, लेकिन 63 लाख लोगों को आप बेघर कर दोगे, 63 लाख लो बीजेपी का राज था दिल्ली नगर निगा में पंदरा साल में इन्होंने और इंक्रोच्मेंट्स कराए और इल्लीगल बिल्डिंग्स बनवाई उसके खुब पैसे आरोप लगता है कि खुब पैसे लिये गए पैसे ले लेके कराए गए अब जब इनका कारेकाल पूरा हो गया है अठारा तारिक को इनका कारेकाल पूरा होने जा रहा है अज 16 तारिक हो गई है दो दिन बचे हैं 18 तारिक को इनका कारेकाल पूरा हो गया क्या इनकी नैतिक इनके पास पावर है आपने कानून पास करके अब एक आफिसर लगा देंगे और वो लेकिन आपकी क्या न नई MCD बनेगी उसको निरने लेने दीजिए चुनाव के बाद पूरी दिली जानती है कि आम आदमी पार्टी की सरकार बनेगी नगर निगम के अंदर हम दिली के लोगों को भरोसा दिलाते हैं कि यह अतिकरमन की और अवैद रूप से बनी हुई दिली की समस्या को हम समाधान करेंगे कच्ची कॉलोनियों को साफ सूथरा बनाया जाएगा कच्ची कॉलोनियों को रेगुलराइज करेंगे लोगों को मालिकाना हक दिलवाएंगे कच्ची कॉलोनी के लोगों को वहाँ पे अलेडी हम लोगोंने सडक बिजली पानी की विवस्था कर दिया साफ सफाई उनको अच्छी कॉलोनी के रूप में विक्सित किया जाएगा जुग्गी वालों के लिए मकान बना रहे हैं हम लोग टाइम लग रहा है जुग्गी वालों के लिए मकान बना रहे हैं जुग्यों से भी मुक्ति दिलाएंगे दिली को उनके लिए मकान बनाएंगे उनको इज गर रस्ते पर कब्जा करका उसे लोगों को बादब पॊंचती है ऐसे लोगों को मौका देखे उनको हटाने के लिए कहा जाएगा लोग हटाते हैं कई बार हमने ऐसे प्रयास किए लोगों को बुलाया उनको कहा भी ठीक नीए इसको भडा六 गटावलेते हैं अपने कोदी तोड़ लेते हैं आप लोगों पर बुल्डोजर क्यों चला रहे हो हम दिल्ली को ठीक करेंगे हम दिल्ली को ठीक करके दिखाएंगे जैसे हमने शिक्षा में बहतर काम किया स्वास्ते में बहतर काम किया बिजली ठीक करी पानी ठीक कर रहे हैं ऐसे हम इसको इल्लीकल और अतिकरमन को भी इसको ठीक करेंगे, लेकिन इस तरह से बुल्डोजर चला के लोगों के घरों को और लोगों की दुकानों को उजाड़ना ये सही नहीं है, हम इसका सक्त विरोध करते हैं, अभी मैंने विधायकों की मीटिंग ली और मैंने उनको यही कहा है, कि जेल भी जाना पड़े, डरना मत, लेकिन आपको जनता के साथ खड़ाओना इस तरह से बुल्डोजर चलाना सही नहीं है, दादागेरी गुंडागर्दी करना सही नहीं है, अपनी पावर का गलत इस्तेमाल करना सही नहीं है.